हेलो फ्रेंज, आज मैं आपको 2017 की होट समर नाइट्स एक क्राइम ड्राम मुवी एक्स्पेंड करने माला हूँ एक टिनेज लड का ड्रग सेल करने लग जाता है पर प्रॉल्लम तब आती है जब उसकी ग्रीड बढ़ती जाती है आज के हमारी जो मुवी है ये एक ट्रू स्टोरी पर बेस्ट है मुवी की सीटी 90's की है इसका म्यूजिक और आल इन्वर्मेंट इसे वन आप दे बेस्ट मुवी बनाता है अगर आपको इस मुवी की लिंग चाहिए तो इंस्टाग्राम पर आकर आप मुझसे ले सकते हो इंस्टाग्राम की लिंग मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है तो चले है इस मुवी को इस प्लेन करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन केरिक्टर जिसका नामे डैनियल यह बहुत ही तेज गाड़ी चला रहा है रात का समय था और उसके साइट से आने वाली गाड़ी उसे दिखी नहीं उसका एक्सिडन्ट हो जाता है इसके बाद यह स्टोरी थ्री मन्स बिफोर के इवेंट से स्टार्ट होती है समर आ चुका था फिर भी डैनियल बहुत ही दुखी था उसके फादर की अभी अभी डेथ हुई थी मदर आज सेमेटरी जा रही थी डैनियल अपने रूम में डिप्रेज वेटा था उसकी मदर ने उसे समझाने की कोशिश की कि पुरा समर तुमारा ऐसा ही जा रहा है उसके मदर चाहती है कि डैनियल मुवान करे पर वो करने के लिए रेडी नहीं है मदर फादर की ग्रेव को विजिट करे है तो इसे भी लेकर जाना चाहती है डैनियल की डैड एक परफेक्ट आदमी थे एक अच्छे डैड एक अच्छे हजबन और सब लोग से पसंद करते थे अपनी कंट्री को भी उन्होंने सर्व किया था फादर के जाने के बाद डैनियल बहुत ही डिस्टब हो गया उसके फादर ने उसे बहुत सारी म्यूजिक रेकॉर्ड्स लाकर दियो है थे उसे लगा कि अगर वो मुवान करना चाहता है तो इस सब रेकॉर्ड्स को उसे जला देना है उसने कि आपर पुरे घर को आग लग गए डैनियल की मदर उसको साइकोलोजिस के बास लेकर गए साइकोलोजिस ने का कि डैनियल को बहुत ही हेल्प की ज़रूँ थे इसलिए उसने इस सब किया था जब मदर और डैनियल दोनों फादर की ग्रेव को विजिट करने के लिए आते तब मदर गए थी है, यह पुरा समर तुम तुम्हारे एंड के साथ घुजारने वाले हो, डैनियल को यह पसंद नहीं आया, मदर ने का यह तुम्हें भी तुम्हारे फादर जैसा बनना चाहिए, एक अच्छा आत्मे डैनियल को बनना चाहिए, इसके बाद हमें डैनियल के एन का टाउन दिखाया जाता है, इस टाउन में समर सबसे ज़्यादा होट हुआ करता था, बड़े-बड़े सिटीज में रहने वाले लोगों ने यहाँ पर प्रॉपर्टीज बाय करके रखी थी, जब भी समर आता था तो सब लोग यही आ जाते थे, सीशोर पर बहुत सारे म उसी पार्टी में डैनियल पहुचा, उस पार्टी में भी उससे आउट अप दो प्लेस लगा, वो बहर आ गया और वहाँ पर उसने हंटर को देखा, हंटर हमारा और एक मेन गैरिक्टर है, नोवेल्स में टीन मूविज में जिस तरह से अलफा मेल दिखाया जाते है, उसी इनका सप्लाय हंटर ही है, हंटर एक आटो सर्विस में काम करकर वह इस सब लोग को सेल करता है, हंटर के बारे में बहुत सारी रूमर्स भी है, वो एक प्लेबॉय है, उसने एक आदमी को मार डाला था, इस तरह की अजीव जीब बात है उसके पीछे की जाती है, हंटर इस इस चुपा देता है, डैनियल ने हंटर को हेल्प कि, तो हंटर डैनियल को हाई होने के लिए इनवाइट करता है, एक पार्टी में डैनियल ने हंटर के साथ पहली बार नशी किये है, और उसके बाद ये दोनों फ्रेंड्स बन गए, एक दिन ओपन पार्किंग ठेटर में मुवी देख रहा था, उसके सामने एक कपल की गाड़ी थी, जिनका जगड़ा हो रहा था, कपल में से लड़की काड़ी से बाहर निकले, और डैनियल के कार में आकर बैट गए, यह हमारी और एक में गार्टर है, जिसका नाम है कायला, कायला ने डैनियल से खा, कि चलो यह से चलते है, कायला एक बहुती ब्यूटिफुल करल है, टाउन में सब लड़के उसके पैर में है, उसके बीचे वो इतने बागल है, कि उसका जुटा गम भी खाने के लिए रेडी है, फिर से हम सीन की तरफ मुड़ते है, कायला को मनाने के लिए उसका बॉइफ्रेंड कार तकाता है, और कायला डैनियल को कहीती है, कि जल्दी से आचलो, क्या तुम्हें समझ में ने आया, डैनियल फिर कार निकाल लेता है, डैनियल कायला के साथ बहुत ही नर्वस है, उसे क्या बात करनी है, कुछ भी समझ में ने आता, उसे देखकर सिर्फ वो स्माइल करता है, क दैनियल भी चिला कर उसका नाम पूछ लेता है कायला डैनियल को उसका नाम नहीं बता दिये डैनियल को कायला बहुत ही पसंद आई थी जब वो दूसरे दिन हंटर के साथ बीच पर बेठा हुआ होता है तो वो कहता है कि एक बहुत ही ब्यूटिफुल लेड़ की मुझे है कि वो मेरी सिस्टर ही थी हंटर और कायला की अब अच्थी relationship नहीं है कायला जल्दी से इस town से दूर जाना चाहती है हंटर डैनियल को कहता है कि उसके बारे में सोचना भी मतentin डैनियल भी इसके लिए मान जाता है हंडर के सामने डैनियल कुछ भी नहीं है और मार खाने से दैनियल हंटर से कहता है, कि मुझे तुम्हारी लिए काम करना है, हंटर जिस तरह से अच्छे पैसे कमाता है, दैनियल को भी उसी तरह से कमाने है, हंटर भी इसके लिए मान जाता है, और दैनियल को सब कुछ सिखाता है, दैनियल अब थोड़ा बहुत सेल करने लग चुका है पर डैनियल को एक दिन एक पुलिस सार्जंट रोक लेते हैं उसके कार में वीड था तो यह बहुत ही डर चुका था सार्जंट ने डैनियल से बात की और उसे इंडायक लिए वो बता कर चले गए कि अगर वो इसी तरह से सब कुछ काम करता रहा तो बहुत ही गलत जगा पर वो पहुचाएगा उसका एंड सही नहीं होगा इस क्लोज इंकाउंटर के बाद डैनियल बहुत ही डर गया उसने हंटर से बात की और कहा कि मुझे जेल में नहीं जाना है वो बहुत ही डरा हुआ है तो हंटर उसे कहता है कभी भी तुम जेल में नहीं जाओगे जिस सार्जन्ट से तुमने बात कि वो मेरे पीचे बहुत सारे सालों से है वो मेरे अगेंस्ट अब तक कुछ भी करने पाया कोई भी हमें पकड़ नहीं सकता थोड़े दिन सब कुछ सही चलता है तो डैनियल फिर से हंटर से कहता है कि हमें और भी कुछ बड़ा करना चाहिए और वो परसनली थोड़ा थोड़ा वीड सेल करते है पर उन्हें और एक बड़ी टीम चाहिए और भी उन्हें बड़ा सप्लाई चाहिए हंडर कहता है कि यह सब बहुत ती रिस्की है हम यंग है तो हमें कोई भी जादा सप्लायर नहीं करेगा डैनियल ने एक जगा ढून ली थी जहाँ पर एक सप्लायर था उसके पास जाकर वो बहुत सारा वीड लाने वाला था हंडर को भी वहाँ वो लेकर गया यह सप्लायर पाटी कर रहा था तो डैनियल भी उसके पास पहुँचा उससे उसने बात कि और कुछ वीड मांगा सप्लायर को लगा कि उससे सिर्फ स्मॉल अमाउंड में चाही होगा अजब गया कि उससे पूरी बैक चाहीए तो इस supplier बहुत ही ज़ादा चिड़ गया उसे लगा कि Daniel पुलिस के लिए काम करता है यह supplier Daniel को मारने ही वाला था पर उसे save करने के लिए hunter भाँ पोच गया supplier को hunter ने injure कर दिया इसके बाद हम देखते हैं कि Daniel और Kyla फिर से एक shop में मिलते है Kyla Daniel को notice करती है और बुच्छती है क्या तुम मेरा पिछा कर रहे हो डैनियल कहता है कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है Kyla उसके पास आती है और flood करती है कहती है यह मेरी sunscreen तुम smell कर सकते हो डैनियल कहता है कि हाँ वो एक lollipop खा रहा था Kyla यह test करकर फिर से उसे वापस दे देती है अब वो वहाँ से जा रही है तो डैनियल कहता है कि संडे को fireworks है या तुम वहाँ जाने वाली हो Kyla कहती है कि शायद जाऊंगे और वहाँ से वो चली जाती है नेकसिन में हम देखते है कि डैनियल जब घर वापस जा रहा था तब एक वैन ने उसे रोक लिया जबरदस्ति उसे उठा कर वो लेकर गए इस वैन में हंटर भी था डैनियल और हंटर को वो एक डैनर पर लेकर जाते है जिन लोगों ने इने उठवाय है ये गैंग के लिए वीड सप्लाय का काम करते है जब हंटर ने सप्लायर को मारा तब उनकी नजर में ये आ गए गैंग के आदमियों में एक का नाम डैकस है डैकस इन से कहता है कि जो भी वीड तुमें लगेगा ये सब हम तुमें सप्लाय करेंगे ये इन दोनों के लिए वेस्ट है क्योंकि इन्हें तरह कम प्राइज में मिलेगा और ये अच्छा सा सेल भी कर पाएंगे डैकस उने कहता है कि तुमें जितना भी चाहिए वो सब कुछ में तुमें प्रोवाइड करूँगा पर मुझे पेमेंट टाइम पर मिल जाना चाहिए अगर नहीं मिला तब तुम्हारा बहुती बुरा हाल में करूँगा डैनियल भी इसके लिए मान जाता है फर्स टाइम में ही वो फाइफ पाउंड्स मांग लेता है इतना कभी भी उन्होंने हैंडल नहीं किया था अंडर डरता है को कहता है कि हम इतना कैसा सेल करेंगे डैनियल बोलता है कि मेरे पास एक प्लान है एक्चल में डैनियल का एक थोड़ा सा क्रेजी कजन था वो खुद नशेडी था तो उसके एरिया में हर एक नशेडी को जानता था डैनियल ने उसे प्रॉड़क्स सब्लाइ किया और सब कुछ उसने सेल कर दिया इसके बाद इनके बिजनेस का रॉकेट लाँच हो जाता है बहुत सारे बैसे कमाते है, स्पोर्ट्स कार बाई करते है पॉबलिक में और भी डिमान बढ़ता जाता है और इस अप्लाइ करते रहते है अब संड्य आता है, यह फायरवर्क्स का दिन है काईला यह देखने आने वाली थी डैनिल भी हाँ पोचता है काईला को स्टोर में एक पाउडर नहीं मिल रही थी तो डैनिल यह उसके लिए लेकर आया हुआ है यह दोने दुसरे से बात करते है डैनिल ने उससे थोड़ा सा फ्लर्ट किया पर काईला का बॉइफरेंड वहा आ गया डैनिल भाह से जा रहा था पर उसने अपना माइंड चेंज कर लिया बॉइफरेंड के सामने ही उसने काईला को खिस कर लिया इसके लिए बॉइफरेंड के हाथ से वो मार भी खाता है निक्सिन में हम देखते है कुछ लेड़ी क्या डाइनर में थी इन ग्रूप में इसे एक लड़की का नाम है एमी हंटर भी यही था और बहुत टाइम से उससे ही वो देख रहा था हंटर फिर उसे अप्रोच करता है एमी कहती है कि मैरा एक बॉइफरेंड है हंटर बोलता है कि मुझे पता है कि कोई भी नहीं है अगर तुम ज़्यादा भाव नी खाओगी तो मैं तुम्हारा बॉइफरेंड बन सकता हो यह दोनों फिर डेट पर जाकर कपल बन जाते है एक दिन डैनियल मुवी देखने के लिए आय हुआ था वहाँ उसे फिर से कायला मिलती है कायला उसके फ्रेंड्स के साथ होती है उसे यह दिया कि तुम अपने आपको समझते गया हो डैनियल ने जो किया इसके लिए सौरी कही कर वो टौलेट चला जाता है थोड़ी देर में कायला भी उसके पीछे आ जाती है उसे पैशन से किस करकर वहाँ से चली जाते है इसके बाद कुछ सीन्स में हम देखते है कि हंटर और एमी यह दोनों कपल बन चुके है अलग एक प्लेसे जाते हैं मजे गरते हैं उसी तरह से डैनियल और कायला के भी रिलेशन्शिप इंप्रू हो रहे है हंटर को एक दिन पता चला कि कायला को किसी ने जबरदस्ती किस किया डैनियल कोई बाद उसने कही हंटर ने कहा कि अगर हो मुझे मिल जाए तो उसके बहुत ही बुरा हाल में करूँगा यह डैनियल ही था तो बहुत ही डर जाता है एक दिन डैनियल और कायला यह दोनों गाड़ी में हाय हो रहे थे डैनियल ने कहा कि अगर तुम्हें और भी कुछ चाहिए तुम्हें सब कुछ लाकर दे सकता हूँ कायला को जाधा ड्रग्स करने अच्छे नहीं लगते हैं वो कहती है क्या तुम हंटर को जानते हो उसके बाद मेरी मदर को कैंसर हुआ वो एक ही चीज चाहती थी हंटर ड्रग्स सेल करना छोड़ते पर उसने कभी भी ऐसा नहीं किया उसने मदर की विश कभी भी कम्लीट नहीं की और मदर की डेथ हो गई उससे किल्टी महसुस होता है वसलिए हर मंद वो पैसे चोड़ कर जाता है कैला कभी भी उसके पैसे यूज नहीं करती इसके बाद और कुछ सीन्स में हम देखते है कि डैनियल और हंटर इनका बिजनेस और भी बढ़ चुका है इनके पास पैसों से भरी हुई बैक जाने लग जाती है एक दिन डैनियल और कैला एक दूसरे के साथ इंटिमेट भी हो जाते है नेक सिन में हम देखते है कि रात में तोनों गेम आर्केट आए होए थे वही हंटर एमी को भी लेकर आया डैनियल और कैला ने प्रिटेंड किया को एक दूसरे को नहीं जानते हंटर और कैला एक दूसरे से बात नहीं करवाए और आकवर्ड होकर कैला वहाँ से चली गए आगे चलकर डैनियल कैला को पिक अप करता है काला कहती है अगर उसे पता चला तो तुम्हें वो मार डालेगा हंडर की गल्डफरेंड एमी हर रात अपने रूम से बाहर निकल कर उसे मिलने के लिए जाती थी एक दिन उसके फादर को शक चला गया और उसे रंगे हाथ पकड़ लिया यह फादर और कोई नहीं तो पुली सारजंट ही है इसके बाद सारजंट हंडर को समझाने के लिए उसके शौप में आते हैं उसके गहते हैं कि चलो मेरे साथ तुम चलो एक बार के बाहर उसे वो लेकर आते हैं यहां Hunter के father ड्रंग होकर पड़े हुए है Sergeant Hunter को समझाते है कि तुम्हारे father ने पूरी life destroy कर दे तुम जो भी कर रहे हो अगर तुम ऐसे ही करते रहे हैं तुम्हारे life भी बरबाद हो जाएगी तुम एक smart लेड़ के हो चाहो तो बहुत सरी अच्छी चीज़े तुम कर सकते हो Hunter कहता है कि वो life मेरे लिए नहीं है college जाना, job करना या सब चीज़े में नहीं कर सकता Sergeant फिर उसे एक story सुना दे Sergeant और Hunter के father यह जब young थे तो बहुत ही अच्छे friends होआ करते थे यह दोनों भी मिलकर illegal चीज़े करते थे एक दिन बड़ा trouble हो गया इन पे serious charges लगने वाले थे तो Hunter के father ने पूरे charges खुद पर ले लिया उन्हाने Sergeant को बचा लिया इसलिए Sergeant ने फिर अपनी life को सही से सुदा रहा वो Hunter के father को हमेशा के लिए thankful है इसलिए Hunter को help करना चाते है पर Hunter सुनने वाला नहीं Hunter को कहते है कभी ना कभी तुम्हें jail जाना पड़ेगा Hunter कहता है कभी भी मैं jail नहीं जाओंगा चाहे कुछ भी हो जाए Hunter determined है इसके बाद हम देखते है कि Daniel और Kayla एक दूसरे के साथ बहुत सारा time spent करते है वो एक दूसरे को पसंद तो करते है पर डैनियल अब उसे I love you बोलने वाला था वो कहते है कि summer को end हो जाने तो अगर तब भी तुम्हें बात करना चाते हो तब तुम करना एक दिन डैनियल Hunter से बात करते है वो कहता है कि हम जो weed waker sale करते है हमारा network तो बहुत ही strong बढ़ चुका है हमें हमारे profit भी increase करने पड़ेंगे वो कहता है कि मैंने और एक supplier ढोन लिया है Hunter कहता है कि और एक supplier हमारे बास तो एक अच्छा supplier है डैनियल कहता है कि नहीं अब मैं cocaine की बात कर रहा हूँ Hunter ये सुनकर surprised होता है उसे stickly गहता है कि ये सब नहीं चलेगा अगर हमारे supplier को पता चला कि हम उसे double cross कर रहे है तो हमें वो मार डालेगा डैनियल मानता नहीं वो कहता है किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा Hunter उसे warning देता है तुम्हें जो भी करना होगा वो तुम करो पर अगर कोई करबढ़ होके तो मेरे पास रोते हुए मताना Hunter को अपनी sister Kayla के साथ उसके relationship सही करनी है वो एक रात उसे मिलने के लिए आता है वो कहता है कि तुम्हें माफ कर दो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा पहला कहती है ड्रक्स सेल करना छोड़ दो Hunter पहले थोड़ा सा सोच रहाता है पर इसके लिए मान जाता है जब रात आती है तो Kayla बैक लेकर हंटर के बास आ जाती है ये दोनों ब्रदर सिस्टर अभी इस टाउन से चले जाने वाले है एक नई लाइफ स्टार्ट करने वाले है जब वो यहाँ पहुचती है तो Daniel को नोटिस करती है Daniel ने उसे कहा था कि उसके ब्रदर को नहीं जानता वो फिगर आउट कर लेती है कि Daniel ट्रक्स सेल करता है उसका हार्ट ब्रेक हो जाता है उसके प्लांस वो कैंसल करती है हंटर ने Daniel को कहा था कि उसे और कोई डील नहीं करने चाहिए पर Daniel मानने वाला नहीं उसके नए कोकेन के सप्लाइर के पास वो पहुच जाता है इस सप्लाइर उसे प्रॉड़क्ट टेस्ट करने के लिए बोलता है डैनियल उसे जब टेस्ट करता है तो सप्लाइर हसने लग जाता है वो कहता है कि तुमने अभी-भी जो लिया बेभी फोर मिला था मैं तुम्हें कुछ भी सेल नहीं करने वाला तुमारा प्रिवेज सप्लाइर बहुत ही डेंजरस आदमी है उसे अगर पता चला कि तुम यहाँ आये हुए थे तो बहुत ही बुरा होगा डैनियल के सब पैसे वो ले लेता है और उसे कुछ भी नहीं देता इवेंचली सप्लाइर को पता चली ही जाता है अब उसकी लाइफ खत्रे में है सब पैसे वेगरा लेकर वहाँ से भाग जाना चाता है आज एक बड़ा तूफान आया हुआ है डैनियल हंडर के बास उसे वोन करने के लिए जाता है हंडर कहता है कि जल्दी से यहाँ से भाग जाओ कभी भी फिर से वापस मत आना और मेरी सिस्टर के बारे में सोचना भी मत डैनियल कहता है कि मुझे एक बार उसे मिलना है और यहाँ से मैं हमेशा के लिए चला जाऊंगा डैनियल स्पीड में जा रहा था तब यह उसका एक्सिडन होता है यह वही एक्सिडन है जो मुवी के फर्स में हमने देखा है इसमें उसे ज़्यादा चोट नहीं आती पैरलल में हम देखते है सप्लाय यानि कि डैनियल के पास आ चुका है डैनियल कहा है और वो डैनियल को मार डालने वाला है हंटर डैनियल के बारे में कुछ भी नहीं बताता डैक्स उसे कहता है कि तुम्हें जो भी मालूम होगा मुझे बता दो वरना बहुत बुरा होगा पर हंटर फिर भी नहीं मानता इसके बाद डैक्स हंटर को मार डालता है टाउन से बाहर निकल जाने के लिए जब कायला हंटर के पास पहुचे तो हंटर की बॉड़ी ही उसे मिली उसके बाद अपनी नई लाइफ स्टार्ट किरने के लिए वो अकेली ही चली गए डैनियल का एक्सिडन्ट हो चुका था तो कायला से वो मिलने पाया उस राद जो तुफान आया उसने पुरे टाउन को तैसनेस कर दिया डैनियल को पता था कि कायला के लिए वो सही नहीं है तो उसने कभी भी उसका पीछा नहीं किया उसके बाद वो भी इस टाउन से गायप हो गया वो कहा गया ये किसी को भी पता नहीं है यही मूवी एंड हो जाती है डैनियल की ग्रीड की वज़े से उसके best friend का murder हो गया Ella को हमेशा के लिए उसने खो दिया ये movie हमें बता कर जाती है कि great बहुत ही घटिया चीज़ है आज का वीडियो हम यही खतम करते है और आपको वीडियो अच्छा लगा तो please इस वीडियो को like कर दिजेगा बहुत सारी movies लेकर आता रहता हो तो please इस चानल को subscribe कर दिजे और bell notification icon दापाने में मत भूले है हम फिर से मिलेंगे और इनी movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया